Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम बात करने वाले हैं Layers of Atmosphere या वायुमंडल की परतों के बारे में। अब इसमें क्या है कि वायुमंडल होता क्या है, वायु से आप लोगों को समझ में आ गया होगा, एयर की बात हो रही है। एटमॉस्फेयर में आप लोगों का स्फेयर से बात होती है। तो जो हमारे चारों तरफ हवा का जो एक स्टोरेज है पृथ्वी में, पृथ्वी के अंदर, वो क्या है, उसी को हम क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या है, जब सन से क्या होती हैं, रेज आती हैं अंदर की तरफ, तो ये जो हमारे चारों तरफ क्या है, हवा का एक घेरा बना हुआ है, वो उसको वापस नहीं जाने देता। तो जो हीट यहाँ से आ रही है उसको क्या कर लेता है, स्टोर कर लेता है अंदर। तो यही क्या करता है, जो वायुमंडल है या एटमॉस्फेयर जिसे कहते हैं, वो ग्लास हाउस का काम करता है और ये लगभग 15 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पे तापमान को बना के रखता है। और जो ये 15 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, इसी की वजह से यहाँ पर सारी चीज़ें हम कहें जीव मंडल यहाँ पर होता है। मीन्स जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं लाइफ से रिलेटेड, वो इसी वजह से हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, हमारा एटमॉस्फेयर है। अब बात आती है कि एटमॉस्फेयर कितनी ऊंचाई तक है, तो ये 29,000 किलोमीटर तक ऊंचाई की तरफ है। अब इसके कई सारे पार्ट्स हैं, वो हम बाद में बात करने वाले हैं। अब अगर हम बात करें कि जो वायुमंडल है या जो आ, हमें एयर मिलती है, प्रॉपर जो एयर है, वो 32 किलोमीटर तक ही 99% जो वायुमंडल की बात हम करें, वैसे जाने के लिए तो 29,000 हमने बात की है, लेकिन जो प्रॉपर है 99,000 जो एटमॉस्फेयर है या हम कहें कि एयर का जो वेट है, वो 32 किलोमीटर तक ही जाता है, जो प्रॉपर है आप लोगों का। अब वायुमंडल का अगर हम संगठन की बात करें या कंपोजिशन की बात करें कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इसमें बाकी सारी चीज़ें तो याद हो जाती हैं, लेकिन कई बार क्वेश्चन में आ जाता है कि क्या जलवाष्प भी इसका हिस्सा है, या हम इसको कहेंगे वेपर, ठीक है, वाटर वेपर। तो वाटर वेपर क्या इसका हिस्सा है, तो यस, वो हिस्सा होता है। अब यहाँ पे जो मेन जो गैसेस हैं वो आप लोगों को याद रखना है और इसे इस तरह से याद करना है, seven eight two two one zero zero. तो ज़ीरो ज़ीरो में आपका नाइन्टी थ्री थ्री है, नाइन्टी थ्री थ्री, तो आपको seven eight two one ninety three zero three. तो इसी तरह से आप लोग याद करेंगे इसको, nitrogen, oxygen and argon and carbon dioxide. इसके लिए सिंपल फार्मूला याद रखिए, जब भी कॉम्पोजिशन की बात आती है, संगठन की बात आती है, तो नो no AC, no AC, इस तरह से आप लोग याद रखेंगे इसको। ये नाइट्रोजन हो गया आपका, ऑक्सीजन हो गया, ये आपका ऑर्गन हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। अब यहाँ पे इसके नीचे आप लोगों को क्या लिखना है, आप लिखेंगे seven eight twenty one, seven eight twenty one, यहाँ पे नाइन्टी थ्री और पॉइंट लगा लेंगे और जीरो थ्री और पॉइंट लगा लेंगे इस तरह से। अब इसको आप पिक्चराइजेशन कीजिए बार बार। अब इसको आपको लिखना है, ये सब उतारने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। अब इसे बार बार आप लोगों को फिर से वही फॉर्मूला बार बार लिखना है, एन नो ए सी, ठीक है, सॉरी नो ए सी ऐसे लिखना है आपको। फिर आप लोग लिखेंगे सेवेंटी एट और फिर ओ के नीचे लिखेंगे आप ट्वेंटी वन, यहाँ पे पॉइंट नाइन थ्री और यहाँ पे आप लोगों का पॉइंट जीरो थ्री। बस इसी को आप लोगों को प्रैक्टिस करना है, बाकी सारी चीज़ें आप लोगों को याद हो जाएंगी। तो ये है आप लोगों का नीचे से, पहला है आप लोगों का ट्रोपोस्फियर, दूसरा है आप लोगों का, इसे हिंदी में क्षोभ मंडल बोलते हैं, हिंदी में भी मैंने आप लोगों को नीचे दे रखा है पिक्चर। स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल इसको कहा जाता है। स्ट्रेटोस्फीयर में क्या होता है, एक जैसा टेम्परेचर रहता है, ठीक है। और ट्रोपोस्फीयर के बाद हम बात में करेंगे मीजोस्फीयर, फिर आता है थर्मोस्फीयर और फिर आता है आपका एक्सोस्फीयर। तो इनमें जो मेन क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले कि जो ट्रोपोस्फीयर है, ट्रोपोस्फीयर में ही जितनी आ, मौसम से रिलेटेड जितनी भी घटनाएं होती हैं वो ट्रोपोस्फीयर में ही होती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जो ट्रोपोस्फीयर है उससे ऊपर, ठीक है, या हम बोलें स्ट्रेटोस्फीयर है, वहाँ तक समताप मंडल जिसे कहा जाता है, वहाँ पर जो एरोप्लेन वगैरह चलते हैं उनके लिए बेस्ट प्लेसेस, प्लेस कौन सा होता है, वो स्ट्रेटोस्फीयर होता है। अब ये पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि आपकी जो मौसम से संबंधित रिलेटेड चीज़ें होती है, सीजन से या वेदर से रिलेटेड, तो वो कहाँ पर होती है, तो वो आपकी कहाँ पर होती है, ट्रोपोस्फीयर में होती हैं। तो आप लोगों को थोड़ा ये पिक्चराइजेशन से याद रखना है सारी चीज़ें कि आपने पिक्चर में कौन सी चीज़ें कहाँ पे देखी हैं। तो ट्रोपोस्फीयर की बात करें, क्षोभ मंडल के बारे में बात करें, तो जो आप लोगों की मौसम से रिलेटेड घटनाएं होती हैं और ट्रोपोस्फीयर में होती हैं। और इसी में आप लोगों को याद रखना है कि जो पैसेंजर जो प्लेन होते हैं वो भी इसी में उड़ा करते हैं। और इसी में बाकी वेदर से रिलेटेड चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसके बाद आता है समताप आ, समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर। तो इसमें आप लोगों को याद रखना है कि जो ओ थ्री है, ओजोन है, ओजोन मंडल जो है वो यहीं पर आप लोगों को मिलता है। और जो पराबैंगनी करने किरणें ऊपर से आती हैं, या हम कहें कि अल्ट्रावायलेट जो रेज आती हैं वो कहाँ पर जाके रुकती हैं आप लोगों की, वो स्ट्रेटोस्फीयर में आकर ही रुकती हैं। उसके बाद आता है आप लोगों का मीजोस्फीयर।
मीजोस्फीयर में आप लोग देखेंगे कि जो मीटियोर्स होते हैं या इनको कहा जाता है उल्का पिंड, ये मीजोस्फीयर तक ही आ पाते हैं, यहीं पर ये सारे जल जाते हैं। उसके बाद ऊपर वाले में अगर आप जाएंगे और यहाँ पर है आप लोगों का थर्मोस्फीयर इसको बोला जाता है, और उसके बाद है आप लोगों का एग्जॉस्फीयर। तो एग्जॉस्फीयर या थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर में आप लोग देख सकते हैं कि ऊपर जो सैटेलाइट वगैरह होते हैं, एग्जॉस्फीयर या बहिर्मंडल इसको कहा जाता है। हीलियम और हाइड्रोजन गैसेस यहाँ पर सबसे ज़्यादा होती हैं, तो आप लोगों को याद रखना है हीलियम एंड हाइड्रोजन जो मिलती है सबसे ज़्यादा वो यहाँ पर मिलती है। तो यहाँ पर हम लगभग इतनी चीज़ें याद कर लेंगे। आगे चलते हैं, हिंदी में आप लोग देख सकते हैं कि बहिर्मंडल, आयन मंडल, मध्यमंडल और समताप मंडल और क्षोभ मंडल नीचे की तरफ, तो आप लोग इसे याद रखेंगे। अब क्षोभ मंडल की बात कर लेते हैं। हम वैसे ऊपर बात कर चुके हैं सारी चीज़ों के बारे में, लेकिन अब थोड़ा सा इन डिटेल इसे देख लेते हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए ये प्रैक्टिस के लिए बनाया हुआ है, आप सीधे सीधे देख सकते हैं कि सीधे आप देखेंगे मौसम से रिलेटेड इसे चीज़ें यहीं पर होती हैं क्षोभ मंडल में, और या इसे ट्रोपोस्फीयर को परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है। ठीक है, क्षोभ मंडल को क्या कहा जाता है? परिवर्तन मंडल, क्योंकि यहाँ पे मौसम से रिलेटेड चीज़ें परिवर्तित होती जाती हैं। यहाँ पे एक और फैक्ट है कि 165 मीटर की ऊंचाई तक वायु का जो तापमान है वो, वो अगर 165 मीटर के ऊपर हम जा रहे हैं तो 1 डिग्री सेल्सियस की औसत दर से ये घटता जाता है। मीन्स 165 डिग्री पर 165 डिग्री पर माइनस वन टेम्परेचर घटता चला जाता है, और इसी को हम सामान्य ताप पतन दर भी कहते हैं। अब इसकी अगर हम सीमा की बात करें तो ये कितनी है आप लोगों की 18 किलोमीटर तक होती है, और वहाँ पर आप अगर ध्रुवों पर बात करें या पोल्स पे बात करें तो 8 किलोमीटर होती है। जलवाष्प या वाटर वेपर सिर्फ यहीं पर मिलता है आप लोगों का ट्रोपोस्फीयर में। अब समताप मंडल की बात कर लेते हैं। समताप मंडल आप लोगों का 18 टू 15 होता है। आप लोगों ने देख लिया कि 0 टू 18 या पोल्स में 0 टू 8, ये क्या है, क्या था आप लोगों का ट्रोपोस्फीयर था। अब आप लोगों का क्या है, समताप मंडल है। समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर जो होता है वो 18 से 50 तक होता है। इसमें हमारी क्या मिलती है, हमें ओजोन परत मिलती है। ऊपर ही आप लोग क्या कर सकते हैं कि जो पिक्चर है उसी में ये सारी चीज़ें आप लोग रिवीजन कर सकते हैं। इस मंडल में प्रारंभ में तापमान स्थिर रहता है, 20 किलोमीटर के बाद बढ़ने बढ़ना शुरू हो जाता है। तो अगर हम बात करें कि जो नेचुरल या यूजुअल टेम्परेचर की बात करें तो वो आप लोगों का यहाँ पे क्या रहता है, एक जैसा रहता है, लेकिन 20 किलोमीटर अगर ऊपर की तरफ चलेंगे तो ये बढ़ने लगता है। समताप मंडल में जो है वो मौसमी घटनाएँ नहीं होती हैं, ये आप लोगों को याद रखना है। और इसके निचले भाग में जेट वायुयान के उड़ान भरने के लिए आदर्श बनाए गए हैं। तो अगर पैसेंजर प्लेन की बात आती है तो वो आप लोगों का कहाँ पे, क्षोभ मंडल में आता है, ठीक है। क्षोभ मंडल आप लोगों को ट्रोपोस्फीयर याद रखना है। और अगर बात आती है जेट की बात आती है तो जेट क्या होते हैं, बादलों से ऊपर उड़ते हैं, तो आप लोगों का ये स्ट्रेटोस्फीयर में होते हैं। मध्य मंडल आप लोगों का 52, तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा जीरो टू एट या 18, फिर 18 to 50 and then 50 to 80, इतना आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। ये आप लोग इसी तरह से, फिर मैंने वही रिपीट, रिपीट करूंगा अपनी बात को कि जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो इन चीज़ों को लिखें, ना कि जो ये पीडीएफ है इसे उतारने के लिए ना बैठें। आप लोगों को खाली ये चीज़ें प्रैक्टिस करनी है कि जीरो टू एट एटीन ये आपका क्षोभ मंडल हो गया, उसके बाद आपका समताप मंडल हो गया, फिर मध्य मंडल आपका फिफ्टी टू एटी है। फिफ्टी, फिफ्टी फाइव किलोमीटर से आप लोगों को कितना एटी किलोमीटर तक है। और इसमें बात करें कि जो अगर ऊंचाई पर जाने के साथ साथ तापमान क्या होता है, घटता चला जाता है, माइनस हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड तक भी पहुंच जाता है। और माइनस हंड्रेड, हंड्रेड डिग्री जो है सेंटीग्रेड वो क्या है आप लोगों का न्यूनतम तापमान है किसका, अपने वायुमंडल का। आयन मंडल ये एटी टू सिक्स हंड्रेड and forty तक। अब 50 देखिए फिर से लिखते हैं जीरो टू एट, एटीन आप लोगों को भी ऐसे लिखते रहना है, एटीन टू फिफ्टी, फिर आपका fifty to fifty five to eighty and then eighty to आप लोगों का हो गया सिक्स फोर्टी। इस तरह से आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ ताप में तेजी से वृद्धि होती है और इसमें विद्युत आवेशित कणों की अधिकता होती है जिन्हें आयन कहा जाता है, और इसी के कारण इसको आयन मंडल कहा जाता है। तो यहाँ पे क्योंकि हमें क्या मिलते हैं, आ, आयन मिलते हैं, इसलिए इसको आयन मंडल कहते हैं। और ये क्या करेंगे, क्योंकि जो रेडियो से रिलेटेड चीज़ें होती है, जैसे हम कुछ भी चीज़ें सुनते हैं तो उन्हें पहले क्या किया जाता है, आयन मंडल में भेजा जाता है और फिर वो वहाँ से सारी चीज़ें पूरे वर्ल्ड में वो चीज़ें चलती हैं। तो अगर हम कहें कि ये आपका आयन मंडल है तो क्या किया जाएगा, यहाँ तक आ, कोई चीज़ भेजी जाएगी और फिर वहाँ से वापस पूरे आ, पूरे देश में या हम कहें विश्व में क्या होंगी, चलेंगी। तो उसी से बेतार संचार संभव हो पाता है। बेतार का मतलब होता है कि बिना तार के, मीन्स जो हम यूज कर रहे हैं जैसे four G, five G, three G, ठीक है, ये सारी चीज़ें, या जैसे रेडियोज चलते हैं तो वो सारी चीज़ें किससे रिलेटेड है, आयन मंडल से।
अब चलते हैं बाह्यमंडल या बहिर्मंडल। तो सिंपली ये क्या हो गया आपका 640 प्लस हो जाएगा। ये वायुमंडल का सीमांत क्षेत्र कहा जाता है, कहने का मतलब है लास्ट जो है एरिया है। और यहाँ पर जो ए, एयर होती है ये बिल्कुल कम होती है, यहाँ गैसों का घनत्व तो बहुत कम पाया जाता है, हाइड्रोजन और हीलियम मिलती है, ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो प्रैक्टिस आपको वहीं पर करनी है जो ऊपर हम आ, पिक्चर हमने देखा है। अब अगर आप लोगों को याद नहीं होती है कि आ, कौन सी लाइन कौन सी है तो आप लोग याद कर सकते हैं, छोड़ सबको मैं आया बाहर, छोड़ सबको मैं आया बाहर, ये लाइन से आप लोगों को याद कर लेना है। तो ये ऊपर की तरफ को है, ठीक है। यहाँ पे आपको उल्टा दिखेगा कि एक क्षोभ मंडल नीचे है, छोड़ सबको, सबको तो मैं मध्य मंडल और आया आयन और बाहर बाह्य मंडल। तो वैसे आप लोगों को ऑलरेडी याद हो चुके होंगे, लेकिन फिर भी आप लोग इसे याद कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम फिनिश करते हैं इस क्लास को। जो आप लोगों की जियोग्राफी के छोटे-छोटे टॉपिक हैं, इनसे इनको डाइवर्स बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, क्योंकि इनसे भी आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो चीज़ें पूछी जाती हैं उन चीज़ों को हम बिल्कुल क्लियर कर रहे हैं। आप लोगों की अगर क्लास आप लोगों की 10 मिनट की है तो मुझे लगता है रिवीजन में आपको एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि अगर आपके 10 क्लासेस हो जाएंगी जिस दिन, आ, उस दिन आप लोगों को सिर्फ 10 मिनट में 10 क्लासेस आपको रिवीजन करनी है, तो आप लोगों को फटाफट सारी चीज़ें होती जाएंगी। अगर एक घंटे की बात आती है रिवीजन की, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि जियोग्राफी की लगभग 30 क्लासेस आप लोग एक घंटे में, या हो सकता है कि आप जियोग्राफी की 60 या 50, चलिए हम मान लेते हैं, थोड़ा कम कर लेते हैं, 50 क्लासेस आप रिवीजन कर सकते हैं ईजीली, ठीक है, इस तर, इस टेक्निक से। इसी तरह से हिस्ट्री का है, बाकी चीज़ों का है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।